प्राम सभी के हमाना महरी आप रोलो देखा तरी हमाँ चैनल स्थी प्रसाद माइंट वीडियो के शुरू से लाज तक जरूर देखाब आज के स्पेशाल रेसी वा अंडा के पॉच अंडा के पॉच के सिम्ला मीच में कैसे बना वा बहुत ही असानी तरह से दिखाव वीडिय जरू सबस्क्राइब करण सबस्क्राइब करें पाद बगल में बेल घंटी बास बेल घंटी के जरूर प्रेस करें लिंक में लाइक करण के दोस्तों के जरूर सेरक्रण और कमेंड में ही बताएं कि वीडियो में रेस्पी जुन मनावल भाए ये रोलों के क्षिन लागा और घार में भी रेस्पी के बनाएब और कमेंड भाक सो बतावें कि रेस्पी के स्वाथ क्षिन लागता है कि अधा अधा के नहीं रेस्पी बनावा जाता नी एक नामा अंडा पोच जुन भावे शिमला मिर्च के अंदर डालके बनावाँ जी एक रहा काती सबसे पहले गास पर तवा गरम नौन स्टिक के यूज करता निये पर आयमें तेल डाले जी सबसे पहले जो नाई सिमला मिर्च रखल भाई ही जू नमीच काट कर रखल भाई है के हम तवा पो रखातनी है जो रखल प्रटों कर अबर्वाँ नौन भाई है कर दो रखलाना शोड़र भाई है Wahr वाल ऑरता rice, वालो जो जो चली में घज़ा कमोई झाल वाल मिर्वाँ एक वाला प्याज, नमार्ख, काली मीज पाउडर और लाल मीज पाउडर पर आखिए यहीं है सब नहीं है परी आंडा पले खुराजी प्याज, फिर नमार्ख, काली मीर्च पाउडर यह थो आखिए लाल मीज पाउडर अंडा परल प्याज, फिर नमार्ख, काली मीज पाउडर, फिर लाल मीज पाउडर पर अवे रहागे अच्छाओं नए अंदाज में शिमला मिच में अंड़ पोच बनता बहुत स्वाधिस्ट बहुत बढ़िया बानला अब एक राके फोरदेर के लिए धक देल जी धक देल जी धकल जी एसे कि शिमला मिच बार ना धकल ना जी ते पाकी ना अथोलेंते आर कर जा अब चेक कर लेता कैसर भाव अंड़ा कैसर भाव अंड़ा पाकल जा पाकल भाव अब एके बीच वीच वे अंड़ा धालेल भाव एके तनी पलाट दियाल जी पल्टा था कितना सुनारा रंग दिखा था नीचे में लेकर ना बढ़ी है पल्टा गए अफैने के थोज़े के लिए धग दियाल जी अफैने के थोज़े के लिए धग देल जी वेके प्लेट मेंनी करल जाता है रह सुन्दार झाल जाता है रह सुन्दार झाल जाता है रह सुन्दार बहुत बढ़ी है रहके पहुच बनलवा सिमला मिच में तब चैनल के सब्सकाइब करें विडियो के लाइक करें शेयर करें फेस्बूक इस्टाग्राम के कमेंट करें विडियो के पूरा देखें और फिर मिल लिए अगला विडियो में जय हिंद जय भारत जय भजपुरी समाज